हेलो दोस्तो आपका फिर से स्वागत है हमारे और एक नए वीडियो पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आप सबको बताने वाला हूँ कि अगर आपका पेरोट मिर्च नहीं खाता है तो ऐसा क्या करना है कि आपका पेरोट मिर्च खाने लगे जानने की लिए वीडियो के इंट तक बने रहे हैं और चैनल पने आते चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथी नोटिफिकेसन बेल को press करके और परसेट कर ले ताकि सारे लाटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेसन आपको सबसे पहले मिल जाते चलिए तो दोस्तो आप मेंसे काफी सारे लोगों के पैरट मिर्च खाना पसंद नहीं करते हैं चाहे उसे कितना भी भूखा रखाप जाए वो मिर्च नहीं खाते हैं तो आज के वीडियो में हम इसी तॉपिक वर बात करने वाले हैं तो सबसे पहले हम चिली के बिनिफिट्स के बारे में बात कर लेते हैं। चिली एक नेचुरल पैनकिलर है, कई बार पैरट को अपने केज में घूमते वक्त मेजर चोटे लग जाती है। जिसके बारे में हमें पता भी नहीं चलता, तो अगर आपका पैरट डेली मिर्च खाता है, तो ये एंजरी नेचुरल वे में ठीक हो जाती है। और कोई सीरियस इसू नहीं बनता। चिली खाने से पैरट का भॉकल कोड बिलकुल किलियर आता है, जिसे आपका पैरट जो भी बोलता है, वो बिलकुल किलियर होता है। चिली खाने से पेरेट को टॉकिंग करने में प्रॉब्लम नहीं होती है जिसे पेरेट और भी इंट्रेस्ट लेकर टॉकिंग करते हैं चिली में बिटामिन ए होता है जो की पेरेट के ग्रोथ में हेल्प करता है और पेरेट के बॉड़ी टीसिस को रिपेर करता है चीली खाने से parrots के फेदर क्वालिटी में भी improve होता है और फेदर का यूर भी Sign करता है तो यह है चीली के benefits तो चलिए बात कर लेते हैं कि अगर हमारा parrots चीली ना खा तो ऐसा क्या करे कि आपका tongue चीली खाने लगे नमबर वन, अगर आपका पेरोट चिली खाना पसंद नहीं करता है तो मिर्च देने का टाइम चेंज करके अर्ली मॉर्निंग कर देना है मतलब मॉर्निंग टाइम कोई भी फोट देने से पहले मिर्च देना है क्योंकि मॉर्निंग टाइम पर पेरोट पूरी तरह भूखा रहते हैं इस टाइम पर मिर्च देने से वो जरूर खा लेंगे नमबर टू, अगर आपका पेरोट मिर्च नहीं खाता है तो मिर्च को पेरोट के फेबरेट वेजिटेमल में एड़ करके देना है मतलब जैसे कि टीटू को भिंडी खाना बहुत जादा पसंद है तो मैं मिर्च भिंडी में कट करके डाल देता हूँ इससे टीटू मिर्च खा लेता है तो ऐसा आपको भी करना है अगर इन सब के बावजूत आपका पेरोट मिर्च नहीं खाता है तो अब जो मैं ट्रीक बता रहा हूँ यह 100% बर्किंग ट्रीक है इससे आपका पेरोट मिर्च जरूर खाएगा तो आपको करना ये है कि पेरोट को केज से बाहर निकाल कर उसे एक पर्च पर बैठा देना है इसके बाद आपको एक मिर्च अपने हाथों में लेकर फोर्सली पेरोट के वीक के पास ले जाना है इससे वो एकर रेसीब होकर मिर्च को कुतरना शुरू कर देंगे अगर आप इस ट्रीक को सही तरीके से करते हो तो 100% आपका पर्च मिर्च खाने लगेगा तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफी कुछ देखने को मिला हो तो आज के लिए बस इतना ही आज की वीडियो आपको कैसी लगी में कमेंट करके जरूर बता है असा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो के लाइक करें और अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा सेर करें थैंक यू